सबसे थेज़ खबर पानी के लिए आज ही हमारे चानल को सबस्क्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना बूले करोना वैस्विक महामारी के चलते इस बर्ग सावन में गंगा जल लाने वाले कावणियों की बंबं बोले की गून भले ही न सुनाई दे रही हो लेकिन भक्तों की आस्ता का ध्यान भारती डाग विभाग ने भखुबी रखा मंदिरों में गंगा जल चड़ाने के लिए डाग विभाग ने खास इंतजाम किये हैं जिसमें भक्तों को सिवालियों में गंगा जल से अब इसे करने के लिए कोई भी परेशानी ना हो इसलिए परेली के डाक घरों में गंगोत्यि गंगाजल उप्लब्द कराया जा रहा है सावण के खास मौके पर डाक विभाग ने गंगोत्यि गंगाजल की फिक्री करने के लिए जिले के बंचानमे विशेस काउंटर लगवाये गये हैं वक्तिन काउंटरों पर जाकर गंगाजल खरीद रहे हैं और सिवालियों में जलाबिशे कर रहे हैं आस्था के लिए इस समय सावन के सिवालियों में चढ़ाने वाले गंगाजल की कीमत 30 रुपए रखी है वहीं सेनिटाइजर पोष्ट माष्ट का कहना है दाक विभाग ने कोई भी विक्ति गंगाजल खरीज सकता है गंगोत्री गंगाजल की विक्री के लिए जिले के दाग घरों में वर्ष्था की गई है वहीं गंगाजल लेने वाले सद्धालू कापी को सें कि उन्हें इसू और गंगाजल वित्रण का मेरे उपर ही कारेभार है और यह लागडाउन के चलते सरकार ने एक नई पहल की है कि लोग जब गंगाजी नहीं जा पा रहे हैं तो गंगोत्री से हम गंगाजल उपल उपलब्द करा रहे हैं यह 500 ml का 30 रुपे का है और काफी बिक रहा है अभी तक 102 अभी बिका है और हमारे स्टाक में 479 है और 2400 बोतलें और हमने मंगाई है गंगाजल के लिए कि ताकि लोगों को उपलब्द हो सुके और सनिवार को भी लागडाउन है फिर भी पोस्ट आपिस खुले है